असलाम नेकुम आवर्वन, वैलकम करती हूँ आप सब लोग को अपने चैनल फाइजा वसीम के उपर और सौफ्टर टेस्टिंग के एक और लेक्चर में आप सब लोग को वैलकम करती हूँ हम लोग कंट्रोल स्ट्रक्चर टेस्टिंग को पिछली दो वीडियो से जो है वो डिसकर्स करते हुए आ रहे हैं और आज भी हम कंट्रोल स्ट्रक्चर टेस्टिंग को ही कंचिन्यू करेंगे हमने बात की थी control structure में branch testing और condition testing इन दोनों को हमने cover कर लिया था last videos में आपने watch नहीं किया और करनी है तो आप मेरे video section में जाकर भी watch कर सकते हैं और इस video के last में में भी show करवा दूँगी वहाँ पर click करके भी आप इन दोनों चीजों सो related अपना concept clear कर सकते हैं हमने बात की थी control structure testing में हमाँ पस दो types की testing होती है sorry four types की testing होती है condition branch data flow and loop testing आज की इस video में हम continue करेंगे data flow testing को तो जैसे कि हमने branch testing को भी cover कर लिया था और जैसे कि हमने condition testing को भी cover कर लिया था तो आज की इस video में हम जिस topic को continue करेंगे और control structure testing के जिस part के बारे में बात करेंगे वो है data flow testing data flow testing नाम से पता चल रहा है data flow जो हमारा data flow हो रहा है उसको हम test कर रहा है कैसे data flow होता है example लेती हूँ आपने अगर programming करी हो तो आपने काफी सारे ऐसे programs बनाए होंगे जहां पर आप काफी सारे variables वगदा यूज करते हैं कोई calculations perform करें कोई formula आपने लगाया है वहाँ पर different variables वगदा यूज होता है example के दौर पर अगर हमें quadratic formula की बात करें तो वहाँ पर हमारे पास जो है अब मारा result मिलता है अब data flow testing का सारा concept सारा आपको खेल यह है कि data data from one variable is flow or transport another variable data एक variable से दूसरे variable में transfer हो रहा है so overall flow of data is a data flow आप यह कह सकते हो कि जितने भी variables होता हुआ हमारा data transform कर रहा है उन सब का flow क्या कराता है data flow कराता है तो data flow testing में हम क्या होते है we test कि जो data का flow है वो सही है या नहीं data flow testing में हम simply यह चेक कर रहे होते हैं कि जो हमारा data का flow है वो ठीक flow हो भी रहा है data या नहीं उसमें कोई problem तो नहीं हो रही कहीं पर blockage तो नहीं है यह सब चीज़े हम चेक कर रहे होते हैं और जो data एक variable दूसरे variable को values प्रोवाइट कर रहा है, वो ठीक प्रोवाइट कर रहा है, या नहीं, यह सारा concept है, हमाई पास data flow testing का, description देख लेते हैं, अब program unit, such as a function, accepts input value, performs computations, while assigning new values to local and global variables, and finally produce output values, यह वोई चीज़ है, जो कि अभी मैंने आपको पहले पताया, कि program unit में क्या रहता है, multiple variables होते हैं हमारे पास, जिसमें हमारी value एक variable से दूसरे variable तक पहुशती है, और इस तरहां से मुक्तलिफ variable से होती हुई हमें हमारा result प्रोवाइट करती है, therefore, one can imagine a kind of flow of data values between variables along a path of program execution, a data value computed in a certain step of program execution is expected to be used in later steps, हमें बता ही कि जो भी variable से हमें values मिल रही हैं, वो हमारे बाकी प्रोग्राम में बाकी चीज़ों में use होंगी, later steps में हम उनको use करेंगे, तो data flow testing में हम यह ही चाक करेंगे होते हैं कि अगर जो results हमें मिल रहा हैं, जो भी हमें values प्रोवाइट की गई है, जो भी एक variable दूसरे variable को value दे रहा है, वो ठीक है यानि उनका flow ठीक है यानि यह सब जीसे है, आई हो पाँच की वीडियो आपको clear हो गई हो कि इस वीडियो से related अपना feedback शेयर जरूर कीज़ेगा, और हम control structure testing के इन तीन parts को cover कर चुके हैं, branch, condition and data flow testing को last video में, sorry, इसे next वाली वीडियो में हम बात करेंगे, लास्ट टाइप की जो कि हमाँ पस लूप testing वीडियो पसंद आए तो प्लीस वीडियो को like कर दीजेगा, बाकि friends and fellows के साथ भी share कर दीजेगा, हम मिलेंगे next video में अपना खयाल रखेगा, Allah आफिस.